Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ basundi की रेसिपी, जो कि पॉपुलर sweetdish है और यह गुजरात और महाराष्ट्र में काफ़ी पॉपुलर है। तो रेसिपी को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक हेवी बॉटम का पैन लेंगे और उसमें हम दो लीटर दूध डालेंगे। अब हम दूध को गर्म होने के लिए रख देंगे। दूध गर्म हो चुका है, इसमें मलाई आने लगी है तो हम मलाई को चलाकर दूध में मिक्स कर लेंगे, जिससे कि दूध गाढ़ा होने लगे। दूध को हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे, जिससे कि यह नीचे लगे ना, और मलाई को हम दूध में मिक्स करते रहेंगे। Basundi बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स से बनने वाली रेसिपी है, तो आप भी अपने घरों में ज़रूर इसे ट्राई कीजिए और कमेंट में आप सब मुझे ये बताइए कि किस किस को स्वीट्स खाना पसंद है। तो दूध को उबलते हुए 20 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, जिसमें हम सबसे पहले हाफ़ कप कटे हुए बादाम डालेंगे। अब हम हाफ़ कप कटे हुए काजू डालेंगे। इसके बाद हमें हाफ़ कप कटे हुए पिस्ता डालना है, तो इसे भी हम डाल देते हैं। अब हम ड्राई फ्रूट्स को दूध के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और हम इसे फिर से उबलने के लिए रख देंगे। अब हम इसमें कंडेंस मिल्क डालेंगे। आप चाहे तो इसकी जगह शुगर का भी यूज़ कर सकते हैं। मिठास आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। तो अब हम इसे एक बार और चला लेंगे। इसके बाद हम इसमें केसर डालेंगे हाफ टी स्पून। अब हम फिर से इसे चला लेंगे। इसे हमें और 10-15 मिनट तक उबाल लेना है। अब हम इसमें वन टीस्पून इलायची का पाउडर डालेंगे और इसे हम फिर से एक बार चला लेंगे। दूध को उबलते हुए लगभग 45 मिनट्स हो चुके हैं। दूध काफ़ी हद तक रिड्यूस हो चुका है। साइड से निकलते हुए मलाई को भी हम दूध में मिक्स करते रहेंगे। दूध अच्छी तरीके से बॉईल हो चुका है, इसकी कंसिस्टेंसी भी थिक हो चुकी है। तो basundi बनके बिल्कुल तैयार है। अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर लेते हैं और इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसे सर्व कर लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डालेंगे ऊपर से। तो हमारी basundi की रेसिपी बिल्कुल बन के तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो पे लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। Thanks for watching.